CLASS-10 के बच्चों का एक बार फिर से स्वागत है। इस ऑनलाइन क्लास के माध्यम से अभी तक हम लोग CLASS-10 में नौ चैप्टर को पढ़ चुके हैं और दसवां चैप्टर हमारा सर्किल चल रहा है बच्चों। तो सर्किल में हम लोग अभी तक एक थ्योरम को पढ़ चुके हैं, दूसरे थ्योरम को भी पढ़ चुके हैं, 10.2 को भी पढ़ चुके हैं। 10.2 प्रमेय के बाद जो भी एग्जाम्पल हैं, हमने बताया था कि सारे एग्जाम्पल को आप लोगों को मैं इस चैनल के माध्यम से बताऊंगा। तो पिछले वीडियो में हम लोग दो एग्जाम्पल को सॉल्व कर लिए थे। कितने एग्जाम्पल को? दो एग्जाम्पल को हम लोग सॉल्व कर चुके थे। अब इसके बाद हम लोग का तीसरा एग्जाम्पल जो कि बोर्ड पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या कह रहा है कि 5 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त की 8 सेंटीमीटर लंबी एक जीवा PQ है। देखिए 5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक वृत्त खींची गई है और इसमें 8 सेंटीमीटर लंबी एक जीवा है आपका, जिसका नाम है आपका PQ दिया गया है, P और Q दिया गया है। P और Q पर स्पर्श रेखा परस्पर बिंदु T पर प्रतिच्छेद करती है। तो देखिए ये दोनों जो है एक दूसरे पर T पर काटती है। तो फिर कहता है क्या कि TP की लंबाई निकालिए। इस TP की लंबाई आपको निकालनी है। तो इसकी लंबाई निकालनी है तो इसके लिए कुछ क्लास 9 के भी थ्योरम का उपयोग किया जाता है। जैसे कि हम लोग जान रहे हैं कि perpendicular from the centre to the chord bisect the chord, मतलब कि अगर वृत्त के केंद्र से किसी भी जीवा पर लंब डाला जाए तो जीवा को वो दो बराबर भागों में बांटती है। तो यहाँ पर अगर हम ये पॉइंट ए डाल दें तो यह जो आपका PA और AQ दोनों बराबर हो जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं, यहाँ पर जो भी दिया गया है तो O से इसके प्रूफ में लिखेंगे हम, O से जीवा PQ पर लंब डाला गया है, तो निश्चित रूप से PA बराबर AQ हो जाएगा। अब देखिए PQ जो है 8 सेंटीमीटर है और ये A बिंदु पर आधा बट रहा है, तो निश्चित रूप से यह जो है 4 सेंटीमीटर हो जाएगा। अब ये आपको मिल गया 4 सेंटीमीटर, ठीक ना, ये आपका मिल गया यहाँ से यहाँ तक 4 सेंटीमीटर। अब आप यदि त्रिभुज PAO में चलते हैं तो PAO जो त्रिभुज है आपका, वो है कितना, समकोण त्रिभुज है। कैसी त्रिभुज है? समकोण त्रिभुज है। चूंकि यहाँ पर थ्योरम ही है कि वो केंद्र से डाला गया लंब जीवा पर दो भाग में बांटती है, तो इस तरह से यह जो है आपका क्या हो गया, लंब हो गया यहाँ पर। अब ये लंब हो जाता है तो इसमें हम लोग किस थ्योरम को लगा सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम को लगा सकते हैं। तो ओ ए निकालने के लिए हम क्या करेंगे, रूट अंडर फाइव का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो 25 माइनस सोलह बराबर नौ, ये आपका निकल जाएगा थ्री सेंटीमीटर। तो यह निकल गया आपका थ्री सेंटीमीटर निकल गया। समझ में आ रहा है? अब हम लोग चलते हैं दो त्रिभुज, त्रिभुज पी टी ए और त्रिभुज पी ए ओ में। बच्चों ध्यान देंगे, पी टी ए और पी ओ ए में, ये दोनों त्रिभुज में हम लोग चलते हैं। इस त्रिभुज में हम देख रहे हैं कि एक कोण इसका 90 डिग्री तो एक कोण इसका 90 डिग्री, दोनों क्या है आपका 90 डिग्री है। तो यहाँ पर ये एंगल वन और यह एंगल टू, तो यहाँ पे लिख देते हैं angle one equal to angle two equal to 90 degree. अब इसमें सोचिए कि ये दोनों जो कोण है आपका, है ना, इस दोनों कोण को मिलाकर जो है पूरा होता है कितना, 90 डिग्री। तो यदि यह कोण नंबर हमारा थ्री है तो यह कोण जो हो जाएगा 90 माइनस एंगल थ्री लिख देंगे, 90 माइनस एंगल थ्री हो जाएगा ये। और चूंकि यहाँ पर जो है आपका फिर से 90 डिग्री का कोण बन रहा है, तो यह जो कोण हो जाएगा आपका, यह थ्री एंगल हटने से यह भी 90 डिग्री माइनस एंगल थ्री लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे इसको, क्या लिख सकते हैं कि इस तरह से यह कोण आपका ए और यह कोण बी जो है, यह दोनों आपका बराबर हो जाएगा। इसको दूसरे तरह से लिखते हैं हम लोग, चूंकि ए और थ्री मिलकर, ए जोड़ थ्री मिलकर 90 डिग्री होता है, और ये थ्री और बी मिलकर, कोण थ्री और कोण बी मिलकर 90 डिग्री होता है, दोनों क्या होता है, नब्बे डिग्री होता है। तो इसका मतलब कि यह दोनों भी आपस में क्या है आपका, बराबर है, बराबर है। इसमें भी एंगल थ्री है, इसमें भी एंगल थ्री है, तो दोनों आपका कट गया। कटने से हम क्या देखते हैं कि angle A equal to angle B मिल जाता है आपको। तो चलिए इस त्रिभुज में और इस त्रिभुज में दो एंगल हमको बराबर मिल गया, एक एंगल ये दोनों बराबर है और इसका बी और इसका ए जो है बराबर है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो त्रिभुज है आपका, कौन सा त्रिभुज, ले लेते हैं इस तरह से, P T A P T, A T P, त्रिभुज ए टी पी जो है समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए पी ओ के, ए पी ओ के समरूप हो जाएगा। यह किस क्राइटेरिया से? ए ए समरूपता से, समरूपता से यह दोनों जो है समरूप हो जाता है। जब यह दोनों समरूप हो गया तो समरूप होने के बाद क्या हम लोग जानते हैं कि उसका साइड का जो रेशियो होता है वो बराबर होता है। तो साइड का रेशियो बराबर होता है तो हम क्या लिख सकते हैं, देखिए A T by A P equal to T P by T P लिखें तो पी ओ, उसके बाद हम ए पी बाय ए ओ भी लिख सकते हैं। अब इसमें से क्या है कि जिसकी हम ज़रूरत पड़ेगी, जिसे ज़रूरत पड़ेगी उसको हम लोग यूज करेंगे। अब इसमें सारा वैल्यू रखिए। आप देखिए ए टी का वैल्यू पता है, ए और टी का वैल्यू नहीं है पता, छोड़ दिए इसको। टी पी का वैल्यू पता है, टी पी का भी वैल्यू नहीं है पता, छोड़ दिए। पी ओ का वैल्यू पता है, पी ओ का वैल्यू है फाइव दिया हुआ, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं टी पी बटा five equal to A P. देखिए कितना है आपका, ए से लेकर पी तक कितना है आपका, फोर है, तो इसको लिख दिए फोर। ए ओ देखिए कितना है, ए से लेकर ओ तक हमारा दिया गया है थ्री, तो यह हम लिख दिए थ्री। तो इस तरह से टी पी बराबर कितना हो गया, पाँच चौके बीस, बीस बटा तीन सेंटीमीटर, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो मेरे बच्चों, आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा। आप लोग इसको ठीक तरह से अपने कॉपी में लिख लेंगे, जिस तरह से हमने लिखा उसी तरह से भी आप उतारेंगे। तो अब हम लोग का जितना भी उदाहरण था इसमें यह ख़त्म हो चुका है। उदाहरण के बाद हम लोग चलेंगे एक्सरसाइज में, और एक्सरसाइज में देखेंगे कि कैसे कैसे तरह के, कितने कैसे कैसे विचित्र तरह के प्रॉब्लम हैं इसमें, और इसकी विचित्रता को हम लोग कैसे दूर कर सकते हैं। क्योंकि ज्योमेट्री ही विचित्र है। ज्योमेट्री अगर पढ़ो तो नींद आएगी, मन नहीं लगेगा। लेकिन हाँ बच्चों, अगर थोड़ा सा आप क्यूरियस हो जाएं और ये सोच लें कि हमें पढ़ना है, समझना है, तो इससे आसान हमको नहीं लगता है कि और कोई भी सब्जेक्ट होगा। तो आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं टेन पॉइंट टू के तरफ। तो टेन पॉइंट टू में के प्रॉब्लम को बनाने से पहले पहले इसको हम लोग मिटाएंगे। तो चलिए इसको मिटाते हैं, इसको साफ कर लेते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी जी के आह्वान पर हम लोग स्वच्छ भारत बनाने की मिशन में हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, स्वच्छता आप लोग बरकरार रखिए। हाँ, तो क्वेश्चन प्रश्नावली 10.2 में कहता है कि एक बिंदु ओ क्यू से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर और क्यू की केंद्र से दूरी 25 सेंटीमीटर है। एक बिंदु क्यू से, देखिए ये आपका एक वृत्त दिया गया है, एक बिंदु क्यू से इसके स्पर्श रेखा की लंबाई जो है 24 सेंटीमीटर दिया गया है और उसके बाद इसके केंद्र से इसकी दूरी 25 सेंटीमीटर दी गई है। तो फिर आपको यहाँ पर निकालना है वृत्त की त्रिज्या, यही हो गया त्रिज्या आर। तो देखिए जैसे हम लोग पढ़े इस प्रॉब्लम को तो फट से बन गया एक राइट एंगल ट्रायंगल। आपको विश्वास नहीं होता है कि राइट एंगल ट्रायंगल सर कैसे होगा, तो राइट एंगल ट्रायंगल का क्या है परिभाषा पता ही होगा। राइट एंगल ट्रायंगल में हमको यानी कि समकोण त्रिभुज बनने के लिए एक कोण 90 डिग्री का चाहिए। तो ये कोण कैसे 90 डिग्री का है, जानते हैं कि स्पर्श रेखा के स्पर्श बिंदु से खींची गई जो त्रिज्या होती है वह स्पर्श रेखा पर लंब होती है, तो इसलिए हम इसको 90 डिग्री कह सकते हैं। पाइथागोरस थ्योरम लगा दिए, आर बराबर रूट अंडर 25 का स्क्वायर और माइनस 24 का स्क्वायर लिख दिए। इस तरह से 25 और जोड़ 24 एक बार लिख देंगे और एक बार 25 घटा 24 लिख देंगे, बच गए हम लोग गुना करने से। तो यह 49 इंटू वन हुआ, 49 यानी कि उनचास का वर्गमूल 7 सेंटीमीटर। तो यह देखिए ऑप्शन कौन सा है आपका, इसमें ऑप्शन ए है, तो इसका ऑप्शन ए जो है आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टू में कहता है कि यदि टीपी और टीक्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ इस प्रकार हो कि पी ओ क्यू 110 डिग्री है। देखा जाए दूसरा फिगर, तो यह दूसरा फिगर में इस तरह से देखिए दिया गया है। चलिए थोड़ा सा फिगर को हम इस तरह से टिल्ट करके बना देते हैं और यह जो है आपका ये हो गया क्या, केंद्र हो गया, यहाँ पर 110 डिग्री का कोण दिया गया है और ये आपका है ओ पी क्यू टी दिया गया है। तो इसमें क्या निकालना है आपको, पी टी क्यू किसके बराबर है, कौन पी टी क्यू निकालना है आपको दूसरे नंबर में। तो पी टी क्यू इसको निकालना है, आप देख रहे हैं। तो देखिए बच्चों ध्यान से देखिए, कहीं जाइएगा नहीं।
पी ओ क्यू टी जो है एक चतुर्भुज है। क्या है? एक चतुर्भुज है। यस सर है ना? यस सर। उसके बाद देखिए अगर ये चतुर्भुज है तो इसके चारों कोनों का योग 360 डिग्री होता है। तो चलिए, और हम जान रहे हैं कि स्पर्श रेखा और त्रिज्या के बीच का कोण 90 डिग्री, स्पर्श रेखा और त्रिज्या के बीच का कोण 90 डिग्री। तो एक दो तीन गो एंगल मालूम है, तो चौथा एंगल निकालना है तो बड़ी आसान है। कैसे निकालेंगे कि तीनों को हम ऐड करेंगे, 90 प्लस 110 प्लस 90 प्लस ये एंगल को आपका हो गया मान लीजिए थीटा इक्वल टू 360 डिग्री। तो इसलिए थीटा कहने का मतलब एंगल पी टी क्यू बराबर 360 माइनस नौ दूना अठारह, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी जोड़ एक सौ दस तो हो गया आपका एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे, आ दो सौ नब्बे। कितना हो गया? 290। और 290 में हम अगर 360 में 290 घटाते हैं तो हमको मिलता है 70 डिग्री। तो प्यारे बच्चों देखिए आपका कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी जो कि 70 डिग्री दिया गया है। तो यह आपका हो जाएगा बी हो जाएगा यह आंसर। इसके बाद तीसरा नंबर है, यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले वृत्त पर PA और PB स्पर्श रेखा परस्पर 80 डिग्री का कोण से झुकी होती है तो POA ज्ञात करें। तो O केंद्र वाला एक वृत्त है, उसके बाद P से खींचा गया PA और PB, PA और PB स्पर्श रेखा ये जो है झुका हुआ है कितने डिग्री से? 80 डिग्री से झुका हुआ है। तो हमको यहाँ पर निकालना है, क्या निकालना है? POA, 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 ये एंगल हमको निकालना है POA। समझ गए? वेरी सिंपल। ये तो आपका हो गया 90 डिग्री, इसमें कोई दाग नहीं है। कौन कितना डिग्री हो गया आपका? 90 डिग्री POA। यदि एक बिंदु P से O पर केंद्र वाले PA और PB स्पर्श रेखा परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हो, 80 डिग्री के कोण पर झुकी हो तो P O A, P O A निकालना है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे ध्यान देंगे कि यह दोनों एंगल मिला के आपका जो है कितना है, 80 डिग्री है। यहाँ जो है आपका 80 डिग्री है। हालांकि यह जो 80 डिग्री है ये लाइन इसको बाइसेक्ट करती है। बाइसेक्ट करती है मतलब यह भी 40 डिग्री और यह भी 40 डिग्री। अब ये बाइसेक्ट कैसे करती है इसके प्रूफ के लिए भी हम देख सकते हैं कि यह दोनों त्रिभुज जो है आपका सर्वांगसम है। कैसे सर्वांगसम है? इसकी त्रिज्याएं देखिए बराबर हैं, बराबर हैं। उसके बाद इसका जो टेंजेंट होता है, स्पर्श रेखा बाहरी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की दूरी बराबर होती है तो बराबर है। उसके बाद यह जो है आपका कॉमन यानी उभयनिष्ठ रेखा है, बराबर होती है, बराबर है दोनों के लिए। तो दोनों त्रिभुज हमारा क्या हो गया, सर्वांगसम हो गया। सर्वांगसम हो गया तो यह कोण और यह कोण बराबर होगा। जब दोनों को बराबर वैल्यू मिलना है और दोनों के लिए 80 अलॉट किया गया है तो कितना कितने में बट जाएगा, 40 40 में बट जाएगा। तो अब ये हो गया आपका 40 और ये हो गया आपका 90 और ये बेचारा कितना होगा, यानी कि 40 जोड़ 90 और जोड़ थीटा बराबर ए नब एक सौ अस्सी डिग्री। तो यह थीटा कहने का मतलब एंगल पी ओ ए बराबर 180 में घटा दीजिए, नौ चार तेरह एक सौ तीस डिग्री, तो बच गया आपका कितना डिग्री, 50 डिग्री। यही 50 डिग्री आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये आंसर है हमारा ए। चलिए खुश। इसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो इस के सॉल्यूशन को आप लोग बड़ी ध्यान से बारी-बारी से उतार लें। इसके बाद हम लोग देखने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4 को देखने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 में कहता है कि सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती हैं। किसी वृत्त के, तो कोई भी वृत्त ले लिए, के व्यास के सिरों पर, ये व्यास मतलब जानते हैं, ये होता है इधर रेडियस are, तो यह भी होता है रेडियस are, यानी कि टू are बराबर व्यास होता है। के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं, तो ये इसके सिरों पर स्पर्श रेखाएं हमने खींच दिया है और कहता है कि ये जो रेखाएं होती हैं समांतर होती हैं। समांतर मेरे ख्याल से आप लोग समझ रहे होंगे, समांतर मतलब तो दोनों रेखाओं के बीच की दूरी हर एक जगह लंबवत दूरी जो होती है बराबर होती है। अब इसके लिए हम एक चीज़ जान रहे हैं, इसको थोड़ा सा लिख लेते हैं। माना कि है ना, ओ केंद्र वाला एक वृत्त है जिसमें ए बी ए बी एक व्यास है, व्यास है और ए तथा बी से होकर होकर स्पर्श रेखाएं स्पर्श रेखाएं क्या क्या हैं, कुछ नाम देते हैं, L M P Q, L M and P Q हैं। इस तरह से हम लोग लिख देंगे। अब हमको क्या दिखाना है कि टू सो that, यानी कि प्रमाणित करना है कि प्रमाणित करना है कि एल एम जो है पैरेलल हो जाएगा पी क्यू के। इसके लिए हम लोग जानते हैं, हम जानते हैं कि स्पर्श रेखा तथा त्रिज्या जो कि स्पर्श बिंदु पर हो, बिंदु पर हो, आपस में लंबवत होते हैं, लंबवत होते हैं। तो यहाँ 90 डिग्री का कोण और यहाँ भी 90 डिग्री का कोण, तो इसका मतलब हो गया कोण ये वन और यह कोण आपका मान लीजिए टू, तो कोण वन इक्वल टू कोण टू बराबर क्या हो गया, 90 डिग्री हो गया। अब हम लोग क्लास नाइन में पढ़े हुए हैं कि अगर एकांतर अंतः कोण बराबर होते हैं, किसी दो रेखा को प्रतिच्छेद करने वाली एक तिर्यक रेखा इस प्रकार काटती है कि एकांतर अंतः कोण बराबर हो जाए तो वो दोनों रेखाएं आपस में समांतर होती है। तो यहाँ पर हम बस अब इतना ही लिख के दिखाएंगे कि ये जो हैं कोणों के युग्म एकांतर एकांतर अंतः कोण है, इसलिए यह जो आपका एल एम हो जाएगा समांतर पी क्यू हो जाएगा। बस इतना ही लिखना है। और आप उल्टा के देख लीजिए, जैक बोर्ड में कम से कम ये हर एक बार, हर एक बार अल्टरनेट करके पूछता ही है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप इतना सा जान जाते हैं, इतना सा कर लेते हैं, तो आपके लिए चार नंबर रखा हुआ है। इससे एक नंबर ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। अगर आप सिर्फ सर्किल को पढ़ देते हैं पूरी बढ़िया तरह से, तो आप पाँच नंबर का मालिक हो जाते हैं। तो चलिए बच्चों, आप लोग इसको लिख लीजिए। लिखने के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ाएंगे इसको। तो आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। सिद्ध कीजिए कि स्पर्श बिंदु से स्पर्श रेखा पर खींचा गया लंब वृत्त के केंद्र से होकर गुजरती है। देखिए, ये उसको मिटा देते हैं बच्चों। तो चलिए मिटाते मिटाते जो है एक अच्छी बात कर लेते हैं बच्चों। लॉकडाउन की स्थिति में आप लोग जो हैं सोशल डिस्टेंस बनाए रखिए, बाहर निकलिए तो मास्क लगा के निकलिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। कहता है कि स्पर्श बिंदु से अगर किसी भी वृत्त में स्पर्श बिंदु से एक रेखा लंबवत खींची जाए, कैसी रेखा खींची जाए? लंबवत खींची जाए नब्बे डिग्री का कोण बनाते हुए, तो निश्चित रूप से यह केंद्र ओ से ही गुजरती है। तो इसको हमको प्रूफ करके दिखाना है कि केंद्र से ही गुजरती है। तो इसके प्रूफ करने के लिए सबसे पहले इसके बारे में हम लोग लिखते हैं कि माना कि ओ केंद्र वाला एक वृत्त है, है ना। उसके बाद स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा क्या है आपका, ए बी है और स्पर्श बिंदु पी है। स्पर्श रेखा ए बी तथा स्पर्श बिंदु, बिंदु पी है, है ना। तो यहाँ पर क्या सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, करना है कि स्पर्श बिंदु के लंबवत, स्पर्श बिंदु के लंबवत रेखा जो है केंद्र से होकर गुजरती है, केंद्र से होकर गुजरती गुजरती है। ये प्रूफ करना है। इसको जो है प्रूफ करने के लिए हम क्या करते हैं, थोड़ा बदमाशी करते हैं। बदमाशी मतलब समझ रहे हैं कि माँ बाप बोला कि बेटा ये कर लो तो नहीं करेंगे, जब नहीं किए तो उसका बुरा परिणाम निकला तो बाद में पछता रहे हैं कि माँ बाप मेरा ठीक है बोल रहा था। तो वही चीज़ यहाँ करने वाले हैं हम लोग। देखिए कैसे करते हैं कि माना यदि संभव हो, यदि संभव हो तो पी टी जो है, पी टी केंद्र से होकर से होकर नहीं गुजरती है, नहीं गुजरती है, है ना? तो कहीं तो गुजरती होगी। तो यह जो है, यह पी टी डैश से होकर जाती हुई केंद्र से होकर गुजरती है, गुजरती है। तो केंद्र जो है हमारा ओ डैश मान लेते हैं, P D dash P T dash से होकर जाती हुई केंद्र ओ डैश हुई वृत्त का केंद्र, वृत्त के केंद्र ओ डैश से गुजरती है। तो अब क्या हुआ कि ये जो है ओ जो है इस वृत्त का केंद्र नहीं है, थोड़ा देर के लिए ये मान लिए हम लोग। अब इसका केंद्र क्या हो गया आपका, ये टी डैश जो निकला इसका केंद्र ओ डैश पर है, ठीक ना, किस पे है, ओ डैश पे है। तो जब हम लोग जान रहे हैं केंद्र से होकर अगर जा रही है और उसके बाद स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा के स्पर्श बिंदु से अगर केंद्र की त्रिज्या को, केंद्र से स्पर्श बिंदु को हम मिला देते हैं तो वह त्रिज्या हमेशा स्पर्श रेखा पर लंबवत होती है। तो हम यहाँ कह सकते हैं तो कोण ओ डैश पी बी जो है आपका 90 डिग्री हो जाएगा। यह जो है आपका प्रमेय 10.1 से, प्रमेय किस पॉइंट से, 10.1 में यह कह रहा है कि यह जो होगा हमेशा 90 डिग्री का होगा। लेकिन, लेकिन आपका दिया गया है ओ पी बी भी जो है 90 डिग्री है, है ना। केंद्र ओ वाला एक वृत्त है, स्पर्श रेखा ए बी पर स्पर्श बिंदु पी है, स्पर्श बिंदु पी है, और यह जो है आपका तो सिद्ध करना है कि स्पर्श बिंदु के लंबवत रेखा केंद्र से होकर गुजरती है। तो यह देखिए, इससे लंबवत रेखा जो है केंद्र से होकर गुजरती है, ऑलरेडी यहाँ पर दिया गया है स्पर्श बिंदु के लंबवत रेखा, इसीलिए हम यहाँ पर इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब यह भी 90 डिग्री, यह भी 90 डिग्री, इसका मतलब ओ डैश पी बी जो है ओ पी बी के बराबर हो गया, दोनों एंगल जो है आपका सेम हो गया। अब जब दोनों एंगल सेम हो गया तो अब बताइए कि यह जो है ओ पी बी और ओ डैश पी बी यह दोनों एंगल सेम कर दिए तो इसका मतलब क्या हो गया कि यह ओ और ओ डैश जो है अलग बिंदु नहीं है। तो इससे हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं, इससे निष्कर्ष, निष्कर्ष यह प्राप्त होता है, प्राप्त होता है कि ओ एवं ओ डैश एक ही बिंदु है, एक ही बिंदु है, है ना। अतः हम जो माने हैं यहाँ पर, यदि संभव हो तो पीटी, पीटी जो है आपका केंद्र से होकर नहीं गुजरती है, तो केंद्र से होकर कोई गुजरेगा ना भाई, कौन गुजरती है? तो यहाँ पी टी डैश, यह पी टी डैश से होकर जाती हुई वृत्त के केंद्र ओ डैश से गुजरती है। तो यह जो माने हुए हैं तो यह क्या हो गया, हमारा गलत हो गया। तो हमारी मान्यता, मान्यता क्या हो गई, गलत है, गलत है। अतः जो है कह सकते हैं कि स्पर्श बिंदु के लंबवत रेखा, स्पर्श बिंदु के लंबवत रेखा केंद्र से होकर गुजरती है, केंद्र से होकर गुजरती है। यही इसको प्रमाणित करना था बच्चों। यह थोड़ा है कॉम्प्लिकेटेड, लेकिन इसको आप एक बार दो बार देखेंगे तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ जाएगी। अब हम लोग रेस्ट प्रॉब्लम जो है अगले वीडियो के वीडियो के माध्यम से सॉल्व करेंगे। तब तक रेस्ट कीजिए और रिवाइज कीजिए इसको। धन्यवाद।